नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट हिंदी इंग्लिश के क्वेश्चन। देखिए, अभी तक जितने भी पीजीटी के exam हुए हैं या फिर कोई भी PAPER 1 हुआ है, उसमें जो भी हिंदी इंग्लिश के क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको हम ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग जो है वो एक बार डिस्कस करेंगे ताकि कोई भी डाउट ना रहे। अगर फिर भी कोई डाउट होगा तो आप चेक करें पहले उसको अच्छे से, फिर कमेंट करके बताएं, फिर आपको कंफर्मेशन उसकी भी मिल जाएगी। तो आज हम अच्छे से जो है वो इन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, 100 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे, मतलब एक साथ हम काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस जो है वो डिस्कस कर लेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 31 से हम डिस्कस, डिस्कशन को जो है स्टार्ट करते हैं। बोलते हैं प्र उपसर्ग से निर्मित शब्द है, तो प्र उपसर्ग से जो शब्द निर्मित है वो कौन सा है, वो है ऑप्शन ए प्रायोजित, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं अनेक शब्द विशेषण के किस भेद का उदाहरण है। तो देखिए अनेक शब्द जो है वो विशेषण के किसका उदाहरण है, ये संख्यावाचक विशेषण का उदाहरण है, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं वह तुलिका से चित्र बना रहा है, रेखांकित पद किस कारक का परसर्ग है। तो देखिए वह तुलिका से, ये जो से है ना, यह किस कारक का है, तो आपने ध्यान रखना है कि ये जो है वो करण से, ऑप्शन बी करण जो है वो इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए कुशल शब्द की भाववाचक संज्ञा रूप है, तो कुशल शब्द की अगर हम भाववाचक संज्ञा की बात करते हैं तो कौशल, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। कौशल है इसका। 35 में बोलते हैं वह सो रहा है कि तभी अचानक उठ बैठा, तो ये जो उठ बैठा रेखांकित पद है वो क्रिया का कौन सा भेद है, तो इसकी अगर हम बात करें तो ये संयुक्त क्रिया का भेद है, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगले में बोलते हैं बाकी आप खुद काफ़ी समझदार हैं, रेखांकित पद किस सर्वनाम का उदाहरण है। तो यहाँ पर जो खुद अंडरलाइन किया गया है ये सर्वनाम का कौन सा उदाहरण है, तो ये जो है वो कौन सा, ऑप्शन डी निजवाचक सर्वनाम का जो है वो उदाहरण है, ये आपने ध्यान ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं कर कल कर कमल किस समास का उदाहरण है। तो कर कमल जो है वो किसका उदाहरण है, ये जो है वो कर्मधारय समास का उदाहरण है, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में देखें, बोलते हैं यदि तुमने पिता की बात मानी होती तो आज ये दिन न देखने पड़ते, अर्थ की दृष्टि से वाक्य का प्रकार है। तो ये कौन से वाक्य का प्रकार है, ये जो है वो संकेतवाचक वाक्य का प्रकार है, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए सभी छात्रों ने डैश रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है यहाँ पर। तो देखो कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए सभी छात्रों ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, आसान है, ऑप्शन बी जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं कबीर सोई पीर है सो जाने पर पीर, इसमें अलंकार का उदाहरण कौन सा है। देखिए अलंकार जरूर पढ़कर जाएं क्योंकि पीजीटी के PAPER 1 में लगभग सभी पेपरों में ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो अलंकार की बेसिक नॉलेज लेकर जाएं। ये जो है वो यम, यमक अलंकार हो जाएगा, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। पहले ऐसे करते हैं ना कि 50 क्वेश्चन हिंदी के डिस्कस कर लेते हैं, फिर 50 क्वेश्चन इंग्लिश के डिस्कस करेंगे, तो समझने में भी इजीली हो जाएगा और आप अपनी कॉपी किताब पर नोट भी कर पाएंगे कि कौन-कौन सी चीज़ें रिपीट हुई हैं। जैसे कि ये जो कर्ता ने कर्म को है ये जो है वो रिपीट हो रहा है, जो कारक हैं वो रिपीट हो रहे हैं, अलंकार रिपीट हो रहा है, सर्वनाम विशेषण ये रिपीट हो रहे हैं, ये पता चल जाएगा अभी आपको देख के।
आगे देखें जी, पहला क्वेश्चन क्या बोलते हैं यहाँ पर। अगले क्वेश्चन में देखिए, पहले क्वेश्चन में बोलते हैं किस शब्द में अप उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। तो उपसर्ग का भी ये दूसरा क्वेश्चन है, बोलते हैं अप उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, यहाँ पर ये पूछा गया है। तो अपरिपक्व, ये अपरिपक्व जो है वो ऑप्शन है, इसका सही आंसर है। आगे बोलते हैं सरकारी गोदामों में ढेर सारा अनाज भरा पड़ा है, इसमें जो ढेर सारा है, ढेर सा है, वो जो है वो विशेषण का कौन सा भेद है? तो वो जो है वो परिमाणवाचक विशेषण का भेद है। ऑप्शन सी जो है वो, ऑप्शन सी जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन देखिए, बोलते हैं इस देश में आज भी जय चंदों की कमी नहीं है, तो इसमें संज्ञा का कौन सा भेद है? तो इसमें संज्ञा के भेद की बात करें तो जातिवाचक संज्ञा ये आ जाएगी, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। पांचवा क्वेश्चन देखें, यहाँ पर क्या बोलते हैं, बोलते हैं जिस वाक्य में कोई सामान्य कथन या सूचना होती है उसे क्या कहते हैं? उसे जो है वो क्या कहा जाता है? उसे विधानवाचक कहा जाता है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं प्रभात होते ही नीलमणि पर्वत पर डैश फैल गया, तो नीलमणि पर्वत पर क्या फैल गया? क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन बी आतप हो जाएगा, इसका ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोलते हैं निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दिन का पर्यायवाची नहीं है? तो दिन का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? दिन का पर्यायवाची दीनमान जो है वो नहीं है, दिनमान नहीं है, ये दीनमान है, ये आपने ध्यान रखना है। दिन का पर्यायवाची जो है वो दिन हो जाएगा, दिवस हो जाएगा, दिवस के अलावा रोज हो जाएगा, रोज के अलावा जो है वो जो है वो प्रभात, सवेरा, ये भी दिन के पर्यायवाची हैं। आगे देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं अभ्यागत का संधि विच्छेद है, तो अभ्यागत का संधि विच्छेद इनमें से कौन सा होगा? अभ्यागत का संधि विच्छेद ऑप्शन डी अभि प्लस आगत जो है वो इसका संधि विच्छेद जो है वो हो जाएगा। मुंह की खाना मुहावरे का अर्थ देखिए, मुंह की खाना मुहावरे का अर्थ मतलब बुरी तरह हारना। क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। स्वार्थ समीर चली ऐसी सब प्रेम दीप बुझाए, इसमें अलंकार आपको बताना है, तो इसमें जो है वो रूपक अलंकार है, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं यहाँ पर जिस वाक्य में दो समानाधिकरण उपवाक्य किसी योजक से जुड़े होते हैं उसे क्या कहते हैं? तो देखिए उसे जो है वो संयुक्त वाक्य कहा जाता है, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। दांत काटी रोटी होना मुहावरे का अर्थ क्या है? दांत काटी रोटी होना मुहावरे का अर्थ है गहरी दोस्ती होना, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं पुरी में रथ यात्रा बड़ी सुंदर होती है, तो पुरी में रथ यात्रा बड़ी सुंदर होती है, इसमें संज्ञा का भेद बताना है, पुरी कौन सी संज्ञा का भेद है? तो देखो पुरी एक सिटी का नाम है वैसे तो, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में आ जाएगा, ऑप्शन बी सही आंसर है। आगे बोलते हैं उत्प्रेक्षा अलंकार का उदाहरण है, तो यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार का उदाहरण जो है वो है ऑप्शन डी, सिर फट गया उसका वही वही मानो अरुण रंग का घड़ा, ये जो है वो इसका है जो जो यहाँ पर जो उत्प्रेक्षा अलंकार का उदाहरण है। आगे बोलते हैं आध्यात्मिकता का विलोम क्या है? तो आध्यात्मिकता का विलोम जो है वो ऑप्शन सी भौतिक जो है वो इसका विलोम होगा, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है।
आगे बोलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोलते हैं, माँ मुझे बहुत प्यार करती है, रिक्त स्थान की पूर्ति गुणवाचक विशेषण से करने। तो देखिए यहाँ पर जो जो खाली यहाँ पर डॉट डॉट दिया गया है खाली स्थान, वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर जो है वो प्यारी हो जाएगा, प्यारी माँ, प्यारी माँ मुझे बहुत प्यार करती है, ये होगा। आगे बोलते हैं कुलिश शब्द का क्या अर्थ है, तो कुलिश शब्द का अर्थ आपको कठोर होगा, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। सिक्स सेवन के बाद क्वेश्चन नंबर एट देखिए, बोलते हैं मुझसे इतना नहीं सहा जा सकता, रेखांकित क्रिया का प्रकार है, तो मुझसे इतना नहीं सहा जा सकता, ये जो है वो संयुक्त क्रिया का जो है वो प्रकार है, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए क्या बोलते हैं, आगे बोलते हैं यहाँ पर प्रातःकाल सैर पर जाया करो, इसमें जो है वो पद परिचय दृष्टि की रेखांकित शब्द बताना है आपको। प्रातःकाल जो यहाँ पर दिया गया है, प्रातःकाल जो है वो क्रिया विशेषण है, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं वह तो स्वयं स्वयं अपनी बातें किसी को नहीं बताती, इस वाक्य में आधार, इस वाक्य के आधार पर कौन सा पद सर्वनाम नहीं है, तो यहाँ पर सर्वनाम नहीं है जब आपसे पूछा गया है तो तो यहाँ पर सर्वनाम नहीं है, ऑप्शन डी जो है वो, ऑप्शन बी तो जो है वो सही आंसर हो जाएगा, ये आपने ध्यान रखना है। आगे क्वेश्चन देखें, आगे बोलते हैं यशस्विनी, यशस्वी शब्द निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीवाची प्रत्यय लगेगा, यहाँ पर तो इनी, इनी ऑप्शन सी जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं वह शब्द चुनिए जिसमें अब उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, तो वह शब्द चुनना है जिसमें अब उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, वो अवाक है, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा, अवाक शब्द वो होगा। आगे बोलते हैं तुम्हारे घनिष्ठ मित्र आजकल दिखाई नहीं देते, इस वाक्य में विशेषण क्या है, तो इस वाक्य में विशेषण जो है वो घनिष्ठ होगा, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अब देखो ये ज़रूरी नहीं कि ये क्वेश्चन रिपीट करके पूछे जाएं, परंतु हाँ इनसे मिलते जुलते क्वेश्चन ज़रूर exam में पूछे जाते हैं और वही ना दो दो नंबर जोड़ते हैं exam में, और वो बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं क्योंकि आप लगभग सभी पेपरों का पैटर्न देख रहे हैं, सेम सेम है, तो क्वेश्चन रिपीट होगा वो तो नहीं, परंतु ये पैटर्न फॉलो किया जाएगा और यही पैटर्न आपकी हेल्प exam में करेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं गुरु जी के लिए शरबत लाओ, इसमें जो है वो के लिए जो है वो अंडरलाइन किया गया है। अब ये रेखांकित शब्द है, इसको बताना है आपने कौन सा कारक है। कारक का तो बहुत आसान क्वेश्चन है, इसको तो रट, रट के जाना, ये संप्रदान यहाँ पर हो जाएगा, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। आगे बोलते हैं ईश्वर की पहुंच, शक्ति और सामर्थ्य का अनुमान कोई नहीं लगा सकता, इसमें भाववाचक संज्ञा शब्द नहीं है, तो इसमें जो है वो ईश्वर जो है भाववाचक संज्ञा शब्द नहीं है, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना महामना को आ, को ही दिया गया है, तो बोलते हैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना का श्रेय महामना को ही दिया गया है। इसमें जो महामना अंडरलाइन किया गया है वो संज्ञा का कौन सा भेद है, तो वो संज्ञा का जो है वो व्यक्तिवाचक संज्ञा का भेद है, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखें। आगे बोलते हैं सूरज धीरे धीरे अस्ताचल की ओर डूब गया, इसमें जो धीरे धीरे है ना वो क्रिया विशेषण का भेद है, कौन सी आपने ध्यान रखना है, वो जो है वो रीतिवाचक क्रिया विशेषण का भेद है, ऑप्शन बी जो है वो सातवें का सही आंसर हो जाएगा।
आठवें में क्या बोलते हैं, आठवें में बोलते हैं इस पर्दे के पीछे कोई छिपकर बैठा है। इसमें जो रेखांकित पद सर्वनाम का भेद है, देखो इस पर्दे के पीछे कोई छिप कर बैठा है, कोई जो है ना उसका आपने ध्यान रखना है कि वो जो है वो अनिश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक सर्वनाम का जो है वो भेद है, ये ध्यान रखें। आगे देखिए क्या बोलते हैं, आगे बोलते हैं मेरा वह मित्र जिसका नाम मदन लाल है उदार और सरल व्यक्ति है। तो मेरा वह मित्र जिसका नाम मदन लाल है वो उदार और सरल व्यक्ति है। ये वाक्य का कौन सा प्रकार है, तो ये आपने ध्यान रखना है कि मिश्र वाक्य का जो है वो उदाहरण है, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। दसवें में बोलते हैं कि किस पंक्ति में उत्प्रेक्षा अलंकार नहीं है, तो किस पंक्ति में उत्प्रेक्षा अलंकार जो है वो यहाँ पर नहीं है। आपने ध्यान रखना है कि क्वेश्चन नंबर टेन का जो है वो ऑप्शन डी नभमंडल छाया मरुस्थल सा, इसमें जो है उत्प्रेक्षा अलंकार नहीं है, ये ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखिए जी, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं अरे दुष्ट राक्षस तेरा अत, तेरा अंत अब निकट है। इसमें जो अरे दुष्ट राक्षस राक्षस अंडरलाइन किया गया है, कारक के परसर्ग का कौन सा कारक यहाँ पर प्रयोग किया गया है, तो आपने यहाँ पर क्या ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो है वो कौन सा कारक प्रयोग किया गया है, यहाँ पर ऑप्शन बी संबोधन कारक उपयोग किया गया है, ऑप्शन डी सही आंसर है। आगे बोलते हैं महात्मा जी ने दांडी यात्रा के लिए प्रस्थान किया। इसमें जो महात्मा जी हैं वो कौन सी संज्ञा का भेद है, देखो अभी हमने महामना पढ़ा था ना, वो वो पढ़ा था तो उसमें क्या था, व्यक्तिवाचक था, तो इसमें भी व्यक्तिवाचक ही होगा। हुए ना क्वेश्चन रिलेट, तो ये दो नंबर इस तरह से ही रिलेट कर कर मिलेंगे। आगे बोलते हैं पुल्लिंग स्त्रीलिंग का कौन सा युगम सही नहीं है, तो 33 का जो है वो ऑप्शन ए नर्तक और नर्तिका, ये जो है वो सही नहीं है, ये 33 का जो है वो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। अच्छा अगले क्वेश्चन में देखिए 34 में क्या बोलते हैं, बोलते हैं तुम दूसरों से जैसा आचरण करोगे लोग तुम्हारे साथ वैसा ही आचरण करेंगे। इसमें जो है वो आपको बताना है। देखो तुम दूसरों से वाक्य का कौन सा प्रकार है सर, इसमें तुम दूसरों से जैसा आचरण करोगे लोग तुम्हारे साथ वैसा ही आचरण करेंगे, तो इसमें ऑप्शन बी मिश्र वाक्य आ जाएगा, ऑप्शन बी सही आंसर है। नेक्स्ट वन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं यहाँ पर सड़क के किनारे जो आलीशान महल दिख रहा है वह मेरा है। यहाँ पर मेरा अंडरलाइन किया गया है, ये सर्वनाम का कौन सा प्रकार है, कौन सा भेद है। 35 का ऑप्शन ए जो है वो निश्चयवाचक सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए सही आंसर है। 36 देखिए बोलते हैं अयोग्य समस्त पद किस समास का उदाहरण है, तो अयोग्य समस्त पद जो है वो निज तत्पुरुष का जो है वो उदाहरण है, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं सम्राट अशोक ने विश्व को शांति का उपदेश दिया, इस वाक्य में वाच्य कौन सा है, तो इसमें जो है वो आपने ध्यान रखना है कृतवाच्य जो है वो है ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं कड़त साथ ही मयान ते असी रिपु तन पे पान, इसमें अलंकार बताना है, तो इसमें जो है वो 38 में जो है वो ऑप्शन बी अतिशयोक्ति है, यहाँ पर ये बताना, ये ध्यान रखें। आगे बोलते हैं वांछे खिलना मुहावरे का क्या अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या हो जाएगा, इसका अर्थ हो जाएगा बहुत प्रसन्न होना, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का विकल्प क्या है, तो इसमें शुद्ध वाक्य आपको ध्यान रखना है कि इसमें मुझे घर जाना है, ये शुद्ध वाक्य है। ठीक है जी, तो ये हो गए हमारे हिंदी के 50 क्वेश्चन पूरे। अब नेक्स्ट 150 क्वेश्चन जो है हम डिस्कस करते हैं किसके, इंग्लिश के। उससे पहले अगर आप तैयारी कर रहे हैं पीजीटी की या PAPER 1 की तो आप TEST SERIES प्रैक्टिस कर सकते हैं। TEST SERIES का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया। देखिए TEST SERIES आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और TEST SERIES जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो प्रैक्टिस करने से ना एक परफेक्शन आप में आएगी और जिससे जो है वो आप अपनी स्टडी को एक अच्छी शेप जो है वो दे सकते हैं और डेफिनेटली यही छोटी छोटी चीज़ें exam क्रैक करने में भी आपकी हेल्प करेंगी। ठीक है जी, तो इस बात को मान के चलें कि पेपर तो कैसा भी आ सकता है, आसान भी आ सकता है, टफ भी आ सकता है, परंतु अगर अच्छी प्रैक्टिस की होगी ना तो एटलीस्ट इतने नंबर तो ले पाएंगे कि आप अच्छे से पास नंबर, पासिंग स्कोर को जो है वो क्रॉस कर सकें। क्वेश्चन नंबर 41 देखिए, TEST SERIES के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिए गए हैं, वहाँ से अवेल कर लेना। 41 में देखिए क्या बोलते हैं, 41 में बोलते हैं my father dash the award when he dash 30 years old. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा my father received the award when he was 30 years old. तो ऑप्शन सी बिल्कुल ही सिंपल वाक्य है, इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे क्या बोलते हैं, आगे बोलते हैं many dash has tried to solve you send. तो बोलते हैं यहाँ पर 42 में 42 का हो जाएगा many a student has tried to solve the puzzle you sent. Option A जो है वो सही आंसर हो जाएगा, अ स्टूडेंट द पजल, ये ध्यान रखें। आगे बोलते हैं choose the correct indirect form of the following. तो यहाँ पर दिया गया है doctor said to Reena no surgery is required as you will all right soon. तो इसमें जो है वो जो आपको जो है वो करेक्ट इनडायरेक्ट फॉर्म जो है वो चूज करनी है, तो इसका जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा। The doctor told Reena that no surgery was required as she had all right soon. Option D जो है वो सही आंसर हो जाएगा। 44 में देखिए क्या बोलते हैं, 44 में बोलते हैं I went to the college. आगे यहाँ पर जो फिलिंग the blank दिया गया है तो इसमें क्या होगा, इसमें होगा option C didn't I, option C जो है वो सही आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन ना, ये वाला क्वेश्चन दो तीन बार पीजी, PAPER 1 में पूछा गया। आगे बोलते हैं, आगे बोलते हैं चूज द करेक्ट सेंटेंस। तो यहाँ पर सेंटेंस दिए गए हैं, मैं करेक्ट वन आपको बता देता हूँ। करेक्ट वन इसमें हो जाएगा ऑप्शन ए, 45 का ऑप्शन ए हो जाएगा। Delhi has its own versions of how different sweets are made, ये हो जाएगा। 46 में बोलते हैं indicate the appropriate synonym of the underline word. तो साइनोनियम बताना है आपको किसका, ये जो अंडरलाइन किया गया है परयूजल का, ये तो इसका क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन बी स्क्रूटिनी जो है वो हो जाएगा, ये ध्यान रखें। आगे आपको अप्रोप्रिएट एंटोनिम यानी कि अपोजिट मीनिंग बताना है कि इसका मेटाफोरिकल का, तो मेटाफोरिकल का एंटोनिम मीनिंग क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी रियल जो है वो हो जाएगा, ये इसका अपोजिट मीनिंग है। ठीक है जी। अगला देखें क्या बोलते हैं, यहाँ पर आपको बताना है indicate the option that can explain the underline segment. Underline segment है यहाँ पर he can feel the pulse of the people, बोलते हैं पूरा सेंटेंस मैं पढ़ के सुनाता हूँ आपको। यहाँ पर बोलते हैं his repeated access shows that he can feel the pulse of the people. तो 49 में बोलते हैं ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, ही चीट्स पीपल रेगुलरली, ये जो है वो 48 सॉरी 48 का जो है वो ऑप्शन डी सही आंसर होगा। He can identify the mood of the people, मतलब वो लोगों की नब्ज जो है वो टटोल लेता है, ये इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी जो है वो इसका सही आंसर है, ये आपने ध्यान रखना है। आगे देखिए, आगे बोलते हैं यहाँ पर अंडरलाइन जो वर्ड दिया गया है इसमें क्या करना है आपको, इन ऑप्शंस में से बताना है जो रिप्लेस इसको कर देगा। तो यहाँ पर क्या है, Sanchit has been accused of dereliction dereliction of duty, तो इसमें इसमें जो है वो सही आंसर क्या हो जाएगा, इसमें आपने ध्यान रखना है कि 49 का जो है वो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा, wilful neglect of responsibility option A जो है वो सही आंसर है। 50 देखें, 50 में क्या बोलते हैं, 50 में बोलते हैं arrange the given part of meaningful sentence. तो फिफ्टी में जो है वो बोलते हैं इसको अरेंज करना है, इसका हो जाएगा Q P T R S, पहले क्यू हो जाएगा रिगार्डिंग एन आइडियल फ्रेंड, उसके बाद पी हो जाएगा regarding an ideal friend, Neera says that she is looking for someone who, उसके बाद is caring and has a great sense of humour, तो ये हो जाएगा इसका, ये जो है वो सही है इसका। 41 में देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं राइट ऑप्शन आपको चूज करनी है, Manita dash Hindi and she can't speak French. तो 41 में क्या बोलते हैं, Manita can Manita can speak Hindi but she can't speak French, option A जो है वो 41 का सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, ये पेपर कहाँ पर मिलेंगे, ये पेपर हमने TELEGRAM ग्रुप पर ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं, वहाँ पर जाकर देख लेना, आंसर की भी की हुई है। अभी मैं एक चीज़ करूँगा कि इन सभी पेपरों को ना एक साथ ही अपलोड कर दूंगा एक बार फिर से, तब आपको ऐसा होगा कि जो है वो ईजिली ये सारे एक जगह मिल जाएंगे, आंसर की भी कर देंगे अपलोड, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगले क्वेश्चन, अच्छा TELEGRAM पर कैसे ज्वाइन करेंगे, TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one करके सर्च करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल जो है वो मिल जाएगा। ऑल exam थर्टी वन करके सर्च करना, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। आगे बोलते हैं choose the right option to fill the blank, तो बोलते हैं dash my three cousins dash youngest has not got a job at the moment. तो 42 का बोलते हैं ऑप्शन हो जाएगा of three of my three cousins the youngest has not got a job at moment, option A जो है वो 42 का सही आंसर हो जाएगा। 43 में बोलते हैं choose the correct indirect form of following, तो इनडायरेक्ट फॉर्म आपको चूज करनी है। Raveena has declared I am practising yoga every day, तो 43 का जो है वो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। Raveena has declared that she is practising yoga every day, option B सही आंसर है।
44 में बोलते हैं चूज द करेक्ट सेंटेंस, तो करेक्ट सेंटेंस आपको चूज करना है, तो इसका करेक्ट सेंटेंस जो है वो ऑप्शन सी हो जाएगा, the cable seems to be cut with the blade, ये हो जाएगा। आगे 45 में बोलते हैं choose the correct passive voice, तो पैसिव वॉइस है चूज करनी है आपको करेक्ट वन। बोलते हैं his rash behaviour surprised me, तो 45 का जो है वो option D, I was surprised at his rash behaviour, option D जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं arrange the following part of meaningful sentence, तो 46 का ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। The tragedy forced everyone, everyone to go back to their places but, but those, यहाँ पर पी होगा उसके बाद those two brave girls kept holding their position, option B जो है वो सही आंसर हो जाएगा। 46 का ऑप्शन बी सही आंसर है। 47 में बोलते हैं इंडिकेट द साइनोनियम, तो सर, सर रियल का आपको साइनोनियम जो है वो बताना है। 47 में ऑप्शन ए ड्रीम लाइक जो है वो इसका साइनोनियम हो जाएगा। आगे आपको एंटोनियम जो है वो बताना है, अपोजिट मीनिंग बताना है किसका, प्रोवर्बियल का, तो प्रोवर्बियल का एंटोनियम क्या होता है, इसका एंटोनियम ऑप्शन सी अनकन्वेंशनल जो है वो हो जाता है। ठीक है जी, आगे बोलते हैं इंडिकेट द करेक्ट, आगे क्या करना है, इंडिकेट द इनकरेक्ट सेंटेंस, तो इनकरेक्ट सेंटेंस आपको बताना है, यहाँ पर ऑप्शन डी दूसरा और चौथा जो है वो इनकरेक्ट दिया गया है 49 का। दूसरा है Raj as well Anil did their job well, तो ये एक गलत हो जाएगा। चौथा है beside a car she have a scooty too, ये भी गलत हो जाएगा। ठीक है जी, अगले में बोलते हैं 50 में, 50 में क्या बोला गया है, फिल इन द ब्लैंक आपको यहाँ पर करना है। A system that organises people in higher and lower level is called, तो जिसमें लोगों को हायर और लोअर लेवल में जो है वो क्या ऑर्गेनाइज किया जाता है उसको हायरार्की कहते हैं। हायरार्की यानी कि 50 का ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारे पास क्या दिया गया है इंग्लिश का। बोलते हैं choose the right option to fill in the blanks, तो क्वेश्चन नंबर 11 का ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। When I was a child I aspire to be a soldier, तो ये हो जाएगा इसका। ये अगले में बोलते हैं, आगे बोलते हैं आई हैव बीन देयर, तो I have been there many a years हो जाए, मैनी अ टाइम हो जाएगा, many a time option C जो है वो सही आंसर हो जाएगा। Indicate the correct passive voice, तो पैसिव वॉइस देख रहे हैं आपकी direct indirect passive active voice, ये हर एक पेपर में पूछे गए हैं। 13 में बोलते हैं indicate the correct passive voice, where did they deposit the cash, तो 13 का हो जाएगा option A, where was the cash deposited by them. आगे 14 में क्या बोलते हैं, आगे 14 में बोलते हैं Preeti said when I reached the class had already started, तो बोलते हैं कि 14 का सही आंसर क्या हो जाएगा, 14 का सही आंसर जो है वो हो जाएगा option B, Preeti said that the class had already started when she reached, ये इसका सही आंसर हो जाएगा।
आगे देखिए 15 में क्या बोलते हैं, 15 में बोलते हैं manager I don't see Meena here, any information about her. तो बोलते हैं सुपीरियर बोलता है, बोलते हैं शी हैज़ इन्फॉर्म दैट, कि उसने इन्फॉर्म किया था, she has to go to the dentist, कि उसको डेंटिस्ट के पास जाना है। तो ऑप्शन डी 15 का जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे क्या बोलते हैं 16 में बोलते हैं यहाँ पर these shirts are very nice, 16 का हो जाएगा option A aren't are not they, ये ऑप्शन जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे अरेंज करना है आपको 17 का, तो ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। एस पी आर टी क्यू, यानी कि पहले हो जाएगा in the cases of long Covid suffers, suffers the complement system, उसके बाद आर हो जाएगा which kills infected cells keeps attacking healthy cells causing tissue damage, तो ये हो जाएगा। आगे 18 में क्या होगा, 18 में होगा I have read the passage, I, I can tell you the whole thing, whole thing verbatim, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 18 का जो है वो सही हो जाएगा option A, I can repeat exactly as it is written, option it's written, option A जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं इंडिकेट द एंटोनिम, जो यहाँ पर अंडरलाइन किया गया है उसका अपोजिट मीनिंग बताना है। अंडरलाइन किया गया है कॉन्वोल्यूट, कॉन्वोल्यूटेड, तो 19 का जो है वो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, सिंपल। आगे साइनोनियम पूछा गया है, साइनोनियम बोलते हैं डिसेंट, डिसेंट का साइनोनियम ऑप्शन बी अपोजिट जो है वो हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं, बोलते हैं our sister dash accepted leader, तो क्या बोलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 का क्या होगा, our sister, our sister is to be accepted as the leader, option B सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं choose the right option to fill in the blank, क्या बोलते हैं आगे can you help me get dash I am looking for, तो क्वेश्चन नंबर 12 का ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। बोलते हैं यहाँ पर can you help me get a job I am looking for some work, option B जो है वो सही आंसर हो जाएगा। 13 में बोलते हैं choose the correct indirect form of the following, तो इनकरेक्ट इनडायरेक्ट फॉर्म आपको चूज करनी है। यहाँ पर बोलते हैं Raman says to his brother I can call you tomorrow as I am busy now, तो इसका क्या सही आंसर हो जाएगा option C, Raman tells her brother that he can call him tomorrow as he is busy then, option C जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे 14 में क्या बोलते हैं, बोलते हैं his children have looked after him, तो इसमें क्या करना है करेक्ट पैसिव वॉइस आपको बतानी है। 14 का जो है वो ऑप्शन ए हो जाएगा, he has been looked after by his children, 14 का जो है वो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। 15 में बोलते हैं choose the correct active voice form of the given sentence, तो 15 का जो है वो ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। How long has music been played by you in this concert, तो ऑप्शन डी है how long have you played music in this concert, 15 का ऑप्शन डी सही आंसर है।
16 में बोलते हैं choose the option which explain the underline word. तो यहाँ पर है I will make all efforts to make up for the time lost due to illness. तो 16 में बोलते हैं यहाँ पर कंपनसेट इसका हो जाएगा, मेकअप फॉर का कंपनसेट हो जाएगा। आगे इसको अरेंज करना है फिर से सेंटेंस को, तो 17 का जो है वो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। S P R Q T, S मतलब Jeevan has shown once again why he is considered one of the best player in the world. Option B जो है वो सही आंसर इसका हो जाएगा। आगे 18 में देखिए क्या बोलते हैं, 18 में बोलते हैं चूज द करेक्ट सेंटेंस। तो ये सारे सेंटेंस एक बार पढ़ें। ये पीजीटी इंग्लिश का जो है वो पेपर है और इसमें हमने जब हमने पेपर डिस्कस किया था इससे पहले टेंटेटिव था, तो उसमें हमने इंग्लिश का सेक्शन कुछ कुछ क्वेश्चन छोड़े भी थे, अभी पूरे कंप्लीट हो रहे हैं। चूज द करेक्ट आपको जो है वो यहाँ पर सिलेक्ट करना है, तो ये ऑप्शन सी हो जाएगा। That India is best democracy has been proved beyond doubt, ये इसका सही आंसर हो जाएगा 18 का ऑप्शन सी। 19 में बोलते हैं इंडिकेट द साइनोनियम, साइनोनियम है पर, परसुएसिव का, तो इसका एंटोनियम जो है वो क्या हो जाएगा, इसका एंटोनियम जो है वो ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। ऑप्शन डी जो है वो कन्विंसिंग इसका सही आंसर हो जाएगा। 20 में क्या बोलते हैं, एंटोनियम बताना है आपको। अब किसका एंटोनियम बताना है आपको यहाँ पर, यहाँ पर जो है वो आपको बताना है स्टार्टल्ड का एंटोनियम, तो इसमें जो है वो 20 का ऑप्शन बी अनअफेक्टेड जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखें आगे क्या बोलते हैं, पीजीटी पॉलिटी का ये पेपर है। आगे क्वेश्चन नंबर 11 से स्टार्ट करते हैं। बोलते हैं choose the right option to fill in the blank. बोलते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11 में यहाँ पर होगा I dash go to see a movie evening, तो ग्यारह का जो है वो सही आंसर हो जाएगा I might go to see a movie tomorrow evening. Option C जो है वो सही आंसर हो जाएगा। 12 देखिए क्या बोलते हैं, I wore dash you had gifted me, तो 12 का हो जाएगा I wore the shirt, option A जो है वो सही आंसर हो जाएगा, द शर्ट होगा यहाँ पर। इनकरेक्ट वन आपको यहाँ पर बताना है कि कौन सा है, तो 13 का जो है वो ऑप्शन सी, यानी कि तीसरा और चौथा जो है वो गलत है। You seems to be the one who help us frequently, ये गलत है। We are not you the one who visit us regularly, ये भी जो है वो गलत यहाँ पर इनकरेक्ट वन यहाँ पर जो है वो दिया गया है। 14 में बोलते हैं choose the correct indirect form of the following, ये है I have been living in Indore for two decades the manager said to his son. तो यहाँ पर आपको इनडायरेक्ट फॉर्म जो है वो सही चूज करनी है, तो वो है option B, the manager told his son that he had been living in Indore for two decades, option B जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ठीक है जी। आगे क्या बोलते हैं, आगे बोलते हैं इस ये यहाँ पर एक कन्वर्सेशन दी गई है, इसको कंप्लीट करें। बबलू बोलता है हाउ इज धीरज, तो आगे what is doing, what is he doing these days, तो सोनम रिप्लाई करती है, सोनम बोलती है Dheeraj has a comfortable job, कि उसकी जॉब जो है वो कंफर्टेबल है। और उसके बाद वो क्या बोलती है, बोलती है he does not have a work very hard, कि उसको ज़्यादा हार्ड वर्क जो है वो नहीं है वहाँ पर, मतलब ईजी जॉब है। आगे अरेंज करने के लिए बोला गया है, तो अरेंज कीजिए क्वेश्चन नंबर 16 में, इसका ऑप्शन बी सही आंसर आ जाएगा। एस पी क्यू आर टी यानी कि part of body immune system Which normally fights off infections by killing infected cells remains active active continuing to attack the healthy cells, ये जो है वो सही है। आगे 17 में बोलते हैं that is not your house, यहाँ पर आपको बताना है कि क्या होगा, यहाँ पर होगा इज इट, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं यहाँ पर choose the correct passive voice, तो पैसिव वॉइस है complete this work right now, ये आपको कमेंट करके बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। Complete this work right now ये आसान सा ही है, तो इसको आप कमेंट करके बता दीजिए, ठीक है जी। अगले क्वेश्चन में देखिए क्या बोलते हैं, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं कि यहाँ पर आपको ये जो अंडरलाइन सेगमेंट है इसको रिप्लेस करना है, तो एलिसिट यहाँ पर जो है वो अंडरलाइन किया गया है, ठीक है जी, तो इसको रिप्लेस किया जाएगा ड्रॉ आउट से, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। साइनोनियम आगे आपको बताना है, साइनोनियम क्या होगा इसका, जो अंडरलाइन वन है इन इनकॉन्ग्रुअस ये जो है वो अंडरलाइन वन है, तो इसका जो है वो ऑप्शन बी इनकंसिस्टेंट जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी का इनकंसिस्टेंट जो है वो सही आंसर है। अच्छा, अगर आप एलाइड की तैयारी कर रहे हैं तो एलाइड के लिए TEST SERIES अवेल कर सकते हैं। TEST SERIES का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है। देखिए एलाइड के लिए TEST SERIES का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है। और जैसे कि पीजीटी के exam देखते देखते हो गए ना, उस टाइम लगता था कि बहुत दूर है, एलाइड का भी वैसा ही होगा, बहुत जल्दी ये exam हो जाएंगे, तो अच्छे से तैयारी कीजिए। बाकी घोड़े का पर्यायवाची क्या होता है, घोड़ा जो होता है उसका पर्यायवाची क्या होता है वो आप कमेंट करके बताएंगे जल्दी से। TELEGRAM पर ज्वाइन नहीं किया है तो वहाँ पर ज्वाइन कर लेना, at the rate all exam thirty one अगर आप सर्च करेंगे आपको हमारा TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। That's all for today, thank you, thank you very much for watching and listening it very patience.